Welcome to S tech blog. आज हम बात करेंगे ऐसे एक चीज़ के बारे में जो हमारा Laptop में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा Laptop का बहुत पर्सनल डिटेल्स चीज़ रहते हैं, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम Laptop को पासवर्ड प्रोटेक्टेड करेंगे। तो हमारा जो यूज़र है वो उसमें पासवर्ड लगाएंगे। यह जो यूज़र है इसमें कोई पासवर्ड नहीं है, तो अभी हम इसमें पासवर्ड लगाएंगे। तो पहले इस यूज़र को ओपन करेंगे। देखिए अभी तुरंत ओपन हो गया, कोई पासवर्ड नहीं मांगा। तो अभी हम पासवर्ड लगाने के लिए हम पहले स्टार्ट बटन में जाना पड़ेगा। जाने के बाद कंट्रोल पैनल में क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद इसके बाद user account and family safety इसमें क्लिक करेंगे, दो तीन नंबर वाला ऑप्शन में। तो हमारे यूज़र जो है, जो यूज़र का नाम दिखाएगा। इसके बाद इसमें हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ओके दिखाएंगे। इसके बाद हम जो न्यू पासवर्ड है वहाँ पे हम न्यू पास पासवर्ड डालेंगे। तो न्यू पासवर्ड जो है आपका मन में वो डाल सकते हैं आप। इसके बाद नीचे वाला जो ऑप्शन है इसमें हम कंफर्म पासवर्ड डालना पड़ेगा। और अभी जिस ऑप्शन में दिखा रहा हूँ यस, इसमें अब दोबारा कंफर्मेशन करना पड़ेगा। जो पासवर्ड पहले डाला था उसको फिर वहाँ पे डालना पड़ेगा। तो चलिए हम डाल देते हैं। तो अभी डाल दिया। तो इसके नीचे जो हिंट पासवर्ड दिखा रहा है इसको हम नहीं फिलअप करेंगे, क्योंकि इसको हिंट फिलअप करने के बाद ये पूरा पासवर्ड दिखा देंगे। दिखाने के बाद आपका यूज़र, किसी भी यूज़र ने आपका अकाउंट को, आपका कंप्यूटर को खोलेंगे। तो अभी हम ओके क्लिक करेंगे। तो ओके क्लिक करने के बाद आपको दिखाएंगे कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेटिव पासवर्ड प्रोटेक्टेड। अभी हमारा जो Laptop है, कंप्यूटर है, वो प्रोटेक्टेड हो गया। तो हम चेक करेंगे। तो विंडोज़ में जाएंगे, लॉग ऑफ करेंगे। लॉग ऑफ करने के बाद लॉग ऑफ करने के बाद हम देखेंगे क्योंकि ये हमारा जो यूज़र है इसमें पासवर्ड हुआ कि नहीं। चलिए अभी देखिए वो जो यूज़र है इसमें पासवर्ड प्रोटेक्टेड दिखा रहा है। अभी हम कंप्यूटर को ओपन करने के बाद ऐसे दिखाएंगे, पासवर्ड एंटर करने के बाद ये खुलेंगे। तो हम पासवर्ड एंटर कर लिए, तो अभी इसमें क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद हमारा जो कंप्यूटर है वो ऑटोमेटिकली खुल जाएंगे। तो thank you guys.